हाँ जी, welcome back to another video of Google Sheet for Marketers course. आज के इस वीडियो में मेरे पास तीन डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूलेज हैं, डिफरेंट वेज हैं जिनके थ्रू Marketers Google Sheet का और ज़्यादा बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। जो पहला तरीका है वो ये है कि अगर आपको अपने यूटीएम पैरामीटर बेस्ड यूआरएल्स को बिल्ड करना है तो किस तरीके से Google Sheet की मदद से आप कर सकते हैं। देखिए फॉर एग्जांपल ये आपका यूआरएल है और आपका जो सोर्स है वो मान के चलते ईमेल है। आप यूटीएम पैरामीटर्स में यूटीएम सोर्स में और यूटीएम मीडियम में ये वैल्यूज को पॉपुलेट कराना चाहते हैं और इसके बेसिस पे आप चाहते हैं कि ये वाला जो हमारा यूआरएल है कंप्लीट हो जाए यूटीएम पैरामीटर्स के साथ। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मेरा ये यूआरएल है, जैसे मैं यहाँ पर मेंशन करता हूँ, ये मेरा एक यूआरएल है लैंडिंग पेज का, अब सोर्स हो गया हमारा गूगल। अगर हम गूगल के ऊपर एड्स लगा रहे हैं, लेट से मीडियम हो गया हमारा सीपीसी, और यहाँ पर जो फॉर्मूला लगा हुआ है इसको मैं ड्रैग करके थोड़ा सा खींच लेता हूँ नीचे। नाउ यू कैन सी ये हमारा डोमेन हो गया, पेज हो गया और UTM source. Now you can see ये हमारा यूटीएम पैरामीटर्स के साथ जो यूआरएल है वो हमारा यहाँ पर बन गया, राइट। जो फॉर्मूला है दैट इज दिस वन. आप देख सकते हैं हम लोगों ने कॉन्कैटिनेट को यूज किया हुआ है, कॉन्कैटिनेट फंक्शन को यूज किया और उसमें हम लोगों ने ए टू को सेलेक्ट किया है, इसको ए टू को, एंड देन यहाँ पर हम लोगों ने यूटीएम सोर्स कोट्स में मेंशन करके और उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर यूटीएम सोर्स को मेंशन किया हुआ है, उसके बाद हम लोगों ने बी टू की वैल्यू पॉपुलेट कराई है, देन हम लोगों ने यूटीएम मीडियम को मेंशन किया और उसके नीचे सी टू यानी कि जो मीडियम वाली वैल्यूज है उनको पॉपुलेट कराई। सो इस तरीके से you can also create your UTM builder का फॉर्मूला। सेकंड जो है ये काफी इंटरेस्टिंग चीज है और मैं अक्सर इसका इस्तेमाल करता हूँ। That is basically getting a spark line, एक ट्रेंड एनालाइज करने के लिए होता है। जैसे फॉर एग्जांपल हम कुछ कैंपेन्स को रन कर रहे हैं, लेट से ये हमारे दो कैंपेन्स हैं और यहाँ से हमारे पास जो कन्वर्जन्स पर मंथ आए वो कुछ इस टाइप के कन्वर्जन्स हमारे पास आए हुए हैं पर मंथ के हिसाब से। अब मैं अगर ये चाहता हूँ कि मुझे ना ये जो डेटा यहाँ पर दिख रही है इसकी मेरे को एक ट्रेंड लाइन दिख जाए, सो दैट मोटा माटी मेरे को ना एक ट्रेंड टाइप का दिखने लगे, एक चार्ट टाइप का दिखने लगे, तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर स्पार्क लाइन जो फंक्शन है उसका इस्तेमाल करना है और किस डेटा को आप ले रहे हैं उसको सेलेक्ट करें। जैसे मैं यहाँ तक की डेटा को ले रहा हूँ तो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और एंटर करता हूँ। नाउ यू कैन सी ये आपको यहाँ पर कुछ एक पैटर्न टाइप का जो है वो दिख रहा होगा कि यहाँ पर जैसे 1245 है, फिर एकदम से 3562 की डेटा है, फिर ये है, ये है, इस टाइप से आपको यहाँ पर डेटा दिख रही है। Now we can drag this जैसे हम लोग नॉर्मली करते हैं। So this is the second way of using Google Sheets by marketers. Third is basically generating the QR code. आप Google Sheets के अंदर क्यूआर कोड भी जनरेट कर सकते हैं। जैसे ये मेरा यूआरएल है और एक और मैं यूआरएल यहाँ पर बना लेता हूँ एक बार के लिए। Now this is my different URL and if I want to generate two different QR codes for these two different URLs, तो किस तरीके से हम उसको जनरेट कर सकते हैं और किस तरीके से इमेज अगर जनरेट होती है यहाँ पर तो उसको इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। So I have this formula over here, ये मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, you can pick from there.
मैं इसको कॉपी करता हूं यहाँ पर, यहाँ पर हम लोग इसको मेंशन करेंगे and then we can go ahead and put enter, right. ये जो A2 है, हो सकता है जैसे आपका यूआरएल अगर फॉर एग्जांपल A3 में मेंशन है या B2 में मेंशन है या B1 में मेंशन है, तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको चेंज कर लीजिएगा। मेरा A2 में है इसलिए मैंने यहाँ पर A2 मेंशन किया हुआ है। आपको एंटर करना है, now the QR code is generated. आप इसको ड्रैग कर सकते हैं जैसे नॉर्मली आप करते हैं। Now the second QR code is also generated. और इसको यूज करना बहुत ही ज्यादा आसान होता है जस्ट बिकॉज क्योंकि ये इमेज है, आप कॉपी करेंगे। If you want to use image anywhere, let's say मेरे को अगर किसी दूसरी शीट में यहाँ पर यूज करना है, that I can do. So since it's a image, आप इसको जहां भी यूज करना चाहें वो बड़ी आसानी से यूज कर सकते हैं। राइट क्लिक करके आपको कॉपी करना है और जहां भी इसको पेस्ट करके यूज करना चाहें आप कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये तीन क्विक टिप्स थी, आपको समझ में आया होगा, आप ज्यादा से ज्यादा इनका इस्तेमाल कर पाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.